Hello friends, welcome to Mantra. इस ट्यूटोरियल में हम आपको Edius Pro 8 के स्क्रीन स्ट्रक्चर के बारे में कौन-कौन सी विंडो है, उसमें क्या-क्या काम होता है और इसका वर्किंग इन्वायरमेंट क्या है। यदि आप पहले से edius के यूज़र रहे हैं तो आपको इसमें कोई ख़ास अंतर दिखाई नहीं पड़ेगा, लेकिन जब आप इसका यूज करेंगे तो आपको महसूस ज़रूर होगा। प्रैक्टिकली तौर पर कई सारे विजुअली तौर पर परिवर्तित किया गया है, जैसा कि आप देख करके फील कर सकते हैं, लेकिन असली एंजॉय आप तब कर पाएंगे जब आप इस पर वर्क करेंगे, क्योंकि इसमें काम करना पहले के, के वर्जन से काफ़ी इजी, इंटरेक्टिव और हेल्पफुल बनाया गया है। इसमें सामान्य तौर पर वही मेन चार विंडो ही हैं। ये प्रीव्यू विंडो है, ये बिन विंडो है, ये टाइमलाइन विंडो है और ये आपकी पैलेट विंडो है। ये चार विंडो ही मुख्य रूप से प्रीवियस वर्जन में भी थी और इस वर्जन में भी हैं। और जैसा कि आपको पिछले वर्जन में आपको जानकारी होगी कि इसको भी प्रीव्यू विंडो है, इसको हम दो रूप से यूज कर सकते हैं, एक सिंगल मॉनिटर की तरीके से, डुअल मॉनिटर की तरफ से। जैसे हम इसको व्यू में जाते हैं तो यहाँ पर एक तो है single mode and dual mode. यदि हम डुअल मोड पे काम करेंगे तो यहाँ पर ये प्लेयर और ये रिकॉर्डर अलग-अलग दिखाई पड़ने लगते हैं, इसे हम डुअल मोड बोलते हैं। यदि हम यहाँ पर इसको सिंगल मोड में यूज करते हैं तो ये केवल एक ही preview monitor as a player और एज ए रिकॉर्डर दोनों तरीके से काम करता है। और ये आपकी बिन विंडो है, इसमें हम सोर्स फाइल्स को लेके आते हैं, यहाँ पर मैनेज करते हैं और आवश्यकता पड़ने पर उनको हम प्रयोग करते हैं प्लेयर में भी और टाइमलाइन पर भी। और इस विंडो में आपको कई सारे ऊपर टूल्स दिखाई पड़ते हैं। इन टूल्स का प्रयोग करके हम एडिटिंग के बहुत सारे महत्वपूर्ण कार्यों को अंजाम देते हैं। और इसके नीचे साइड में भी आप जब देखेंगे तो यहाँ पर भी कई सारे टैब दिखाई पड़ते हैं, जैसा कि पहले वर्जन में भी था। बिन है, इफेक्ट है, sequence marker and source source browser भी है। इसके अतिरिक्त यदि हम टाइमलाइन विंडो पे जाते हैं तो टाइमलाइन विंडो पर यही एक ऐसी विंडो है जहां पर मेन रूप से वीडियो एडिटिंग का कार्य किया जाता है। इसके अपर अपर पार्ट में भी देखेंगे आपको कई सारे टूल्स दिखाई पड़ रहे हैं, जैसा कि पहले ऑप्शन पहले के वर्जन्स में भी था। हम आपको इसके बारे में अभी आने वाले ट्यूटोरियल्स में बताएंगे किस टूल्स का क्या कार्य है। प्रीव्यू मॉनिटर में भी पहले की तरह नीचे आपको प्ले करने के लिए, मार्किंग करने के लिए या ट्रिम करने के लिए कई सारे ऑप्शंस दिखाई पड़ रहे हैं। यहाँ पर आपके लुक उसकी क्लिप की ड्यूरेशन से संबंधित टाइम कोड्स वगैरह भी उपलब्ध हैं। इसके लुक एंड फील में आप सभी विंडो को आप अलग-अलग भी कर सकते हैं, जैसा कि पहले वर्जन्स में होता था। आप ऊपर मेनू बार पे क्लिक करके इसको आप कहीं पर भी ले जा सकते हैं। किसी विंडो को बड़ा छोटा करने के लिए आप बड़ा छोटा कर सकते हैं।
दो या तीन ऐसे सेंटर में रख करके आप किसी भी विंडो को ऐसे अपने हिसाब से इसको मैनेज कर सकते हैं। किसी भी विंडो को छोटा बड़ा किया जा सकता है। यदि आपको किसी एरिया में कहीं पर इनको आपको अलग तरीके से मैनेज करना है तो आप इनको अलग तरीके से भी मैनेज कर सकते हैं। इनको अलग रख करके इसको हम ऊपर रख लेते हैं। तो मतलब कहने का मतलब यह है, पहले की तरीके से ये आज भी बहुत ही इंटरेक्टिव और बहुत ही कस्टमाइज़ करने वाला सॉफ्टवेयर है। इसको आप अपने आवश्यकता अनुसार कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इस तरीके से आप इसको परिवर्तित करके आप इसको यूज कर सकते हैं। विंडो लेआउट यहाँ पे जाएंगे, नॉर्मल पर क्लिक करेंगे तो ये नॉर्मल हो जाएगा, जैसा कि बाय डिफ़ॉल्ट में इसका लुक था।